दोस्तों, अगर आप लोग अंडर थर्टी थाउजेंड एक गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाहते हो, जिसमें आप नॉर्मल गेमिंग करना चाहते हो, ज़्यादा हाई एंड गेमिंग तो नहीं चलेगा अंडर थर्टी थाउजेंड पीसी में, लेकिन अगर आप नॉर्मल गेमिंग करना चाहते हो मतलब जो एवरेज गेम्स होते हैं उनको ये चला दे तो इस वीडियो को एक बार ज़रूर से देख लेना, क्योंकि इस वीडियो में मैंने अंडर थर्टी थाउजेंड पीसी बिल्ड के बारे में बताया है, जिसमें मैंने आपको बताया है कि आपको कौन कौन सा कंपोनेंट मिल जाएगा अंडर थर्टी थाउजेंड, जिसमें कि आप आसानी से गेमिंग कर सकते हो। और दोस्तों, मैं आपको एक बात और बता दूँ कि मैंने जो जो स्पेक्स बताए है उनको अगर आप ऑनलाइन परचेस करते हो तो आपका वो महंगा पड़ जाएगा, लगभग चालीस हज़ार के आसपास चला जाएगा। लेकिन वही अगर आप उन सारे कंपोनेंट को ऑफलाइन खरीदते हो तो आपको लगभग तीस से बत्तीस हज़ार के बीच में ये पड़ जाएगा। और थोड़ा बहुत आपके ऊपर भी डिपेंड करेगा कि आप बार्गेनिंग कैसे कर सकते हो, क्योंकि ऑफलाइन में तो आपको काफ़ी सस्ता मिल जाएगा। लगभग हर एक कंपोनेंट में आपको दो हज़ार का छूट मिल ही जाएगा ऑफलाइन में। इसलिए कोशिश करना कि इसे ऑफलाइन ही बनाओ। अगर आपके आसपास ऑफलाइन अवेलेबल नहीं है तो ही आप इसे ऑनलाइन बनाओ, लेकिन अगर आप इसे ऑनलाइन बनाओगे ना, आपका लगभग चालीस हज़ार रुपये के आसपास पड़ जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रोसेसर की। तो प्रोसेसर मैंने लिया है i3 12Gen processor, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। आप आई फाइव भी ले सकते हो, लेकिन वो आपको पाँच छः हज़ार ज़्यादा पड़ जाएगा आई थ्री से। i3 12Gen का प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है अगर आप उसे डेस्कटॉप पे यूज़ करोगे, क्योंकि Laptop में थोड़ा कमज़ोर पड़ जाता है, लेकिन डेस्कटॉप पे आपका जो आई थ्री है वो भी काफ़ी पावरफुल है और काफ़ी सारे गेम को रन करने का कैपेबिलिटी रखता है। ये जो है अप टू फोर पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ तक जा सकता है इसकी मैक्स क्लॉक स्पीड। और ये जो है फोर कोर एट थ्रेड वाला प्रोसेसर है, जो कि आपको फुल एच डी में गेम ही तो रन कर ही देगा। अगर आप फोर के में गेम रन करना चाहते हो तो आपको थोड़ा एफ पी एस कम मिलेगा, लेकिन इस पर रन हो जाएगा। तो इसकी प्राइस आप लोग ऑनलाइन अगर चेक करोगे तो दस हज़ार के आसपास पड़ेगी, लेकिन अगर आप ऑफलाइन चेक करोगे तो लगभग आठ हज़ार के आसपास पड़ेगी। सात से आठ हज़ार में आपको ऑफलाइन में मिल जाएगा। GPU के लिए मैंने यूज़ किया है A M D R X five ninety, जो कि एट जी बी वाला GPU है। इसमें आपको डुअल कूलिंग फैन मिलता है। इसमें आपको टोटल 240 वाट तक मैक्स पावर मिलती है, जिसमें आपको तीन डी पी पोर्ट्स मिलता है जो कि एच डी प्लस है, और एक आपको H D M I port मिलता है। यह फोर के गेमिंग आसानी से चला देगा। साथ में इसमें आपको फोर के डिस्प्ले भी ऐड कर सकते हो। तो इसकी प्राइस आपको ऑनलाइन लगभग बारह हज़ार के आसपास पड़ेगी, लेकिन अगर आप लोग ऑफलाइन खरीदते हो तो लगभग नौ हज़ार के आसपास मिल जाएगी। और बाकी अगर आप बार्गेनिंग करते हो तो आपको और सस्ते में मिल ही जाएगा। Motherboard के लिए मैंने यूज़ किया है MSI Pro H610M-E, जो कि D D R four motherboard है। इसमें जो है इंटेल का ट्वेल्व जेन सपोर्ट करता है और इसमें जो है ए एम डी का GPU भी आसानी से सपोर्ट कर जाएगा। इसमें आपको काफ़ी सारे पोर्ट्स भी मिल जाते हैं। बाकी और स्पेसिफिकेशन आप डिटेल में जाकर जान सकते हो। मैंने इन सब का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ से जाकर चेक कर सकते हो। तो इसकी प्राइस आपको लगभग ऑनलाइन छः हज़ार के आसपास मिलेगी, लेकिन ऑफलाइन अगर आप परचेज करोगे तो पाँच हज़ार में ही आपको मिल जाएगा। और पावर सप्लाई के लिए मैंने यूज़ किया है ATOM V650 V two, जो कि सिक्स फिफ्टी वाट का पावर सप्लाई, जो कि मोर देन सफिशियंट है। इससे ज़्यादा आपको पावर की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके लिए तो आपको वगैरह Motherboard वगैरह अपग्रेड करना पड़ेगा, लेकिन ये काफ़ी मतलब आपका जो कंप्यूटर उसको चला देगा काफ़ी अच्छे से। तो इसकी प्राइस ऑनलाइन लगभग तीन हज़ार के आसपास है, लेकिन ऑफलाइन आपको लगभग टू फाइव डबल जीरो के आसपास मिल जाएगी। अगला है दोस्तों रैम। तो आप लोग ध्यान रखना, ये जो Motherboard है D D R four RAM को ही सपोर्ट करता है। तो इसमें आप सिक्सटीन जी बी की रैम लगा सकते हो, दो स्टिक, जो कि आपको लगभग तीन हज़ार के आसपास मिल जाएगा। और एस एस डी आप कोई भी लगा सकते हो, फाइव वन टू जी बी की एस एस डी, जो कि आपको तीन हज़ार के आसपास मिल जाएगी।
आपको ज़्यादा मतलब स्टोरेज की जरूरत नहीं है एसएसडी में, बस विंडोज़ को बूट करने के लिए आप एक एसएसडी लगा लेना जो कि five one two G B more than sufficient है। और आप लोग एक हार्ड डिस्क यूज़ कर लेना वन टी बी का, जिसमें आप अपना डाटा या फाइल वगैरह रख सकते हो, जो कि आपको लगभग तीन हज़ार के आसपास मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों Cabinet भी आप अपने हिसाब से परचेस कर सकते हो या फिर वो लोग खुद ही सजेस्ट कर देंगे, आपको लगभग दो या तीन हज़ार के आसपास Cabinet मिल ही जाएगा। तो दोस्तों यही थे कुछ पीसी के स्पेक जो कि आप अंडर थर्टी थाउजेंड बना सकते हो। तो आप लोग इसे ऑनलाइन ही परचेस करने की कोशिश करना, जिससे कि आपको काफ़ी सस्ते में पड़ जाएगा। ऑनलाइन अगर जाओगे तो काफ़ी महंगा हो जाएगा। और बाकी मॉनिटर वगैरह आप अपने हिसाब से परचेस कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको अंडर थर्टी थाउजेंड पीसी बिल्ड करने का स्पेक्स बताया है। तो अगर आप चाहे तो इनके बारे में और जान सकते हो, मैंने इनका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहे तो वहाँ से जाकर चेकआउट कर सकते हो। तो अगर आपको ये वाले वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर से कर देना, और अगर आप लोग चाहते हो कि मैं आगे भी ऐसे वीडियो लेके आऊँ तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।